जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ कैसा रहेगा मिथुन राशि का नवंबर का महीना, कैसा रहेगा आपका स्वास्थ्य नवंबर के महीने में, शिक्षा कैसी रहेगी, लव रिलेशनशिप कैसी चलेगी, वैवाहिक जीवन में कोई परेशानी तो नहीं है, नौकरी और व्यवसाय में तरक्की है, मनचाही नौकरी मिलेगी, क्या मेरी धन की और आर्थिक स्थिति अच्छी होगी नवंबर के महीने में, और कौन सा है वो अचूक उपाय जो मुझे नवंबर में ज़रूर करना चाहिए। ये सभी प्रश्न मिथुन राशि वालों के मन में ज़रूर आते हैं। हमारा आज जैसा भी गया पर हमारा कल अच्छा होना चाहिए और किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो उसका उपाय भी ज़रूर पता होना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में बताने जा रही हूँ कि कैसा रहेगा मिथुन राशि का नवंबर का महीना। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे कि मैं जो एस्ट्रोलॉजी, वास्तु, न्यूमरोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस डालती हूँ उनका नोटिफिकेशन आपको शीघ्र मिले और आप उससे लाभ उठा सकें। कैसा रहेगा आपका नवंबर का महीना? तो सबसे पहले हम जानेंगे गोचर स्थिति। हमारे जीवन में जो भी घटनाएं घटती हैं गोचर के अनुसार ही घटती हैं। तो मिथुन राशि की गोचर स्थिति इस प्रकार से है। मंगल आपके लग्न में गोचर कर रहे हैं, सूर्य, बुध, शुक्र और राहु आपके पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं, शनि अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं, चंद्रमा भाग्य स्थान में गोचर कर रहे हैं, गुरु बृहस्पति दशम भाव में अपनी ही राशि में गोचर कर रहे हैं, राहु लाभ स्थान में गोचर कर रहे हैं। अब गोचर के अनुसार कैसा रहेगा आपका नवंबर का महीना? तो शुरुआत करते हैं लग्न से, यानी कि आपका स्वास्थ्य, आपकी सेहत कैसी रहेगी। यहाँ पर लग्नेश बुध हैं, पंचम भाव में बैठे हैं। ऐसी स्थिति में केतु और सूर्य के साथ बैठे हैं, शुक्र के साथ बैठे हैं। खाना पीना बहुत होगा आपका बाहर का। ऐसी स्थिति में आपको अपने खान पान पर विशेष तौर पर ध्यान रखना होगा नवंबर के महीने में। पेट से संबंधित परेशानी उत्पन्न हो सकती है। बाहर का खाना अवॉइड करिए, सेहत आपकी अच्छी रहेगी। कैसी रहेगी शिक्षा आपकी नवंबर के महीने में? तो यहाँ पर पंचम भाव के स्वामी शुक्र बनते हैं जो अपने ही घर में गोचर कर रहे हैं। पढ़ाई आपकी बहुत अच्छी रहेगी, मन लगाकर पढ़ाई करेंगे, पूरा कॉन्फिडेंस और कंसंट्रेशन से पढ़ाई करेंगे। यदि आपका नवंबर के महीने में कोई एग्ज़ाम है तो आपका एग्ज़ाम भी बहुत अच्छा होगा। आप अपनी स्टडी से सेटिस्फाइड रहेंगे। बहुत अच्छा है आपका नवंबर का महीना। कैसे रहेगी लव रिलेशनशिप नवंबर के महीने में? तो लव रिलेशनशिप भी हम पंचम भाव से ही देखते हैं।
और लव के स्वामी शुक्र अपनी ही राशि में बैठे हैं पंचम भाव में, तो लव रिलेशनशिप आपकी बहुत अच्छी रहने वाली है। एक दूसरे का बहुत ध्यान रखेंगे, एक दूसरे की केयर करेंगे, घूमना फिरना भी बहुत होगा नवंबर के महीने में। और नवंबर के महीने में विचार विमर्श भी करेंगे कि घर में कब बात करनी है, शादी को लेकर किस तरीके से बात की शुरुआत करनी है। तो लव रिलेशनशिप के अनुसार नवंबर का महीना आपका बहुत अच्छा रहेगा। कैसा रहेगा वैवाहिक जीवन आपका नवंबर के महीने में? तो वैवाहिक जीवन भी आपका नवंबर के महीने में बहुत अच्छा है, क्योंकि सप्तम भाव के स्वामी गुरु बृहस्पति अपनी ही राशि में दशम भाव में बैठे हैं। एक दूसरे की केयर करके चलेंगे, एक दूसरे को बहुत अच्छे से समझते हुए चलेंगे, एक दूसरे का ध्यान देंगे, यहाँ तक कि एक दूसरे के कैरियर में आप सपोर्ट भी करेंगे। आपके पार्टनर को प्रमोशन के भी योग बन रहे हैं। यदि वो कोई व्यवसाय कर रहे हैं तो कोई दूसरा व्यवसाय का भी योग बन रहा है। घर में कोई शुभ मांगलिक कार्य के भी पूर्ण योग बन रहे हैं। एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे से समझते हुए नवंबर का महीना खुशी खुशी व्यतीत करेंगे। कैसा रहेगा नौकरी और व्यवसाय आपका नवंबर के महीने में? तो यहाँ भाग्य के स्वामी शनि अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं। कैरियर के स्वामी गुरु बृहस्पति कैरियर में ही गोचर कर रहे हैं। भाग्य आपका साथ कम देगा, स्ट्रगल करना पड़ेगा। नवंबर के महीने में मेहनत ज़्यादा होगी, उसके बाद आपको फल ज़रूर मिलेगा। नौकरी का प्रयास कर रहे हैं, स्ट्रगल करना होगा, पर नौकरी आपको मन मुताबिक ही मिलेगी। प्रमोशन के लिए भी आपको मेहनत करनी होगी, तभी आपको प्रमोशन मिलेगा। व्यवसाय में भी आपको बहुत मेहनत करनी होगी, उसके बाद आपको लाभ होगा। तो नौकरी और व्यवसाय में मेहनत करिए, लाभ आपको ज़रूर होगा। कैसे रहेगी धन की और आर्थिक स्थिति नवंबर के महीने में? स्ट्रगल है, मेहनत है, पर लाभ भी है। तो धन की और आर्थिक स्थिति आपकी नवंबर के महीने में अच्छी रहेगी, परंतु आप कहीं इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं, इन्वेस्टमेंट का मन था आपका, पर नवंबर के महीने में इन्वेस्टमेंट मत करिएगा, क्योंकि यहाँ भाग्य आपको सपोर्ट नहीं करेगा। तो नवंबर का महीना इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा नहीं है। कौन सा है वो अचूक उपाय जो आपको नवंबर के महीने में ज़रूर करना चाहिए? तो आपको नवंबर के महीने में रोज़ सुबह गाय को सवा कटोरी हरी मूंग की साबुत दाल भिगोकर ज़रूर खिलानी है। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ आपने रोज़ करना है। करिए ये उपाय। आपके जीवन में जो भी परेशानियां पहले से आ रही होंगी या आने वाली होंगी वो दूर होंगी और आपका नवंबर का महीना बहुत अच्छे से व्यतीत होगा। तो मित्रों, ये थी जानकारी कि कैसा रहेगा मिथुन राशि का नवंबर का महीना। हमारा कल का वीडियो होगा कैसा रहेगा कर्क राशि का नवंबर का महीना। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके लिए लाभकारी साबित होगी। वीडियो अच्छा लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं। अपने चैनल Astrofriend Anshu को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें।
आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी डेली अपडेट्स रहते हैं, डेली का राशिफल होता है, डेली का पंचांग होता है और बहुत यूज़फुल काम के टिप्स होते हैं। तो करिए फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।